करिश्मा, रेश्मा और मनिशा तीन बहने हैं उनका एक भाई भी है मैंग मैंग अपनी बहनों को बहुत प्यार करता है लेकिन मैंग की पत्णी सवीता इस मामले में मैंग से बिलकुल ही अलग है वो अपनी ननदों का जितना बुरा कर सकती है उतना बुरा करती ही रहती है और अपनी ननदों पर हुकम भी चलाती है करिश्मा, करिश्मा, तुमने अभी तक नाश्ता नहीं बनाया तुम्हारे भाईया का उफिस जाने में देर हो रही है हाँ भावी बस अभी बनाती हूँ का रेश्मा तुम ये धीलापन छोड़ दो कल को पराय घर जाना है वहाँ अगर तुम इस तरह से काम करोगी तो लोग क्या कहेंगे ये माने और भावी ने कुछ सिखा नहीं और तुम्हारी दूनों बेने कहा है अब रेश्मा मार्केट गई है और मनेशा सो रही है क्या सुबह के आठ बज रहे है और ये महरानी अभी भी सो रही है ये कहते हुए सभी ता अपने सास दुर्गा देवी के पास चाती है माजी देख रही हो अपनी बेटियों के तौर तरीके क्या हुआ बजू सुबह सुबह क्या कर दिया मेरी बेटियों ने आरे एक तो अभी अभी उठकर किचन में गई है दूसरे सुबह सुबह बाहर चली गई और तीसरी अभी तक सो रही है क्या करूं मैं इन दीनों का मैं तो परिशान हो गई हूँ जाए जाकर उठा उठा उससे और रिश्मा से मैं बात कहती हूँ सभी तैसीद मनिशा के कमरे में जाती है और उससे कहती है महरानी जल्दी उठो सूरत सर पर आगया है बापी थोड़ी दिर और सोने दो ना मैं रात को लेट सोई थी मुझे बेस्तर में ना उठती हूँ मनिशा जल्दी से उठकर बातरों में चली जाती है सभी आराम से बैठकर नाश्ता कर रहे होते कि तभी रेश्मा बाजार से हाथ में सामान ले आ जाती है रेश्मा को देखते ही सवीता उस पर बरस पढ़ती है लो आ गई महरानी ऐसा भी क्या सामान लाना था जो सुबह आंख मलते ही बाजार की तरफ रवाना हो गई भाबी कल आप ही तो चीख रहे थी कि घर का सारा सामान मुझे ही लाना पड़ता है घर में किसी को भी किसी काम से कोई लेना देना नहीं है अब मैं बाजार जाकर सामान ले आई तो आपको इस बाज से भी तकलिफ हो रही है देख रही हो माजी अपनी बेटी की सुबान कैजी से भी तेज़ चलती है और मैंक आप आप तो कुछ कहेंगे नहीं अपनी लाडली बेहन को रेश्मा अपनी भाबी से ऐसे बात नहीं करते चलो माफी मांगो बैया मैं क्यों माफी मांगो आप भाबी से बोली ना कि हम पर कम हुकम चलाया करे हम इस घर की बेटी आ हैं और आपकी पत्नी की ननद है नोकरानी नहीं लोड कर लो बाद इनकी भलाय के लिए कुछ भी बोलो तो इन्हें बुरा लग चाता है इस घर में यहीं हिस्सत है मेरी देख लो माची आपकी बेटी किस लहजे में मुझसे बात कर रही है सवीता वहाँ से चली जाती है मायन को बहुत गुस्सा आता है वो भी वाँ से चला जाता है फर करिश्मा रेश्मा को समझाती है रेश्मा तुम्हे भावी से माफी मांग लेनी चाहिए थी ना लेकिन दिदी मैंने कुछ किया ही नहीं तुम्हें माफी क्यों मंगो हाँ कर रेश्मा दिदी रेश्मा दिदी जैसे ही घर में आई भाबी ही उन्पर चिला रही थी हाँ मैं मानती हूं कि गलती भाबी की थी मैं तो इसलिए बोल रही हूं कि भाबी ने मा को तो पूरी दर अपनी वश्मे कर लिया है वो हमारी बात सुनती ही नहीं मायंग भाया हमारे लिए हमेशा खड़े रहते हैं इसलिए उनकी बात का मान तो तुम्हें रखना चाहिए था ना कुई फाइदा नहीं दिदी कुछ दिनों की बात और है भावी उन्हें भी हमारे खिलाब फड़का देंगी फिर वो भी मां की तरह हमारी किसी बात का विश्वास नहीं करेंगे इसी तरह सवीता अपनी तीनों ननदों को किसी न किसी बात पर परिशान करती रहती थी एक दिन मैंग अपनी तीनों बेहनों के लिए गिफ्ट लाया करिश्मा ये तुम्हारे लिए हार का सेट करिश्मा, तुम्हारे लिए सुन्दर सी ड्रेस और मनीशा, तुम्हे किताबे पसंदेना, तुम्हारे लिए किताबे लाया हूँ ठैंक यू भईया करिश्मा, तुम्हारा नेकलिस कितना सुन्दर है ये भईया कहां से ले आया होगे मैंने भाईया को तीन दिन पहले फोन पर ये डिजाइन दिखाया था और आज भाईया ये ले आए सवीता तो अपनी ननदों की गिफ्ट देखकर जल गई और करिश्मा का नेकलेस तो उसे भी बहुत पसंद आया था अपनी बहनों के लिए कितना अच्छा नेकलेस लेकर आया है मुझे कभी कोई गिफ्ट नहीं दिया मैं आज ही ये हार चुरा लूँ रात में सवीता करिश्मा का हार चुरा लेती है और इसी तरह उसे अपनी ननदों की जूबी चीज अच्छी लगती वो उसे मांगती नहीं बलकि रात के अंधिरे में चुरा लेती इसी तरह दिन बीटते गए और सवीता ने मैंक के दिल में भी उसकी बहनों के लिए नफरत पैदा कर दे एक दिन मैंक ने करिश्मा और रिश्मा के लिए रिष्टा देखा और ये बात उसे घर में सब को बताई मां करिश्मा और रिश्मा के लिए बहुत अच्छा रिष्टा आया है वो लोग कल इने देखने आ रहे हैं आप और सवीता मिलकर सारी तैयारी कर लेना ये सुनकर करिश्मा और रिश्मा खुश हो जाती है लेकिन सवीता सोचती है अगर इन दोनों बेहनों की शादी हो गई तो घर और बाहर का काम कौन करेगा मनिशा तो एक नमबर की काम चुर है उससे तो किसी बात की उमिर लगाना ही बेकार है मुझे इस शादी को रोकना होगा अगले दिन सभी लड़के वालों की इस वागत की तयारी करने में लगे होते है तब ही मैंक अपनी बेहनों से आकर कहता है तयार होगे तुम दोनों देखो दोनों लड़के बहुत अच्छा है मैं कोई कसन नहीं छोड़ना चाता इसलिए तुम उनके सामने अच्छे से बिहेव करना और अपनी भाबे से लड़ने मत लग जाना करिश्वा तुम वो नेकलेस पहन लो न जो मैं तुमारे लिए लाया था भाईया मैं बहुत देर से वो नेकलेस रून रही हूँ लेकिन मुझे मिली नहीं रहा तविता के दिमाग में तो कुछ और ही खिटड़ी पक रही थी वो पंडी जी के पास करिश्मा की कुंडली लेकर जाती है और उन्हें पैसे दे कर करिश्मा की कुंडली बदलबा दीती है जब लड़के वालों के पास करिश्मा की कुंडली जाती है तो वो दुर्गा को फोन करते हैं बहन जी हमने करिश्मा की कुंडली अपने पंदी जी को दिखाय थी आपकी बेटी की कुंडली नहीं बलकि दोशों का पिटारा है देखें मैं और मेरे पती इन से बातों में बहुत विश्वास करते हैं इसलिए हम आपकी बेटी से अपने बेटी की शार ही नहीं करा सुटे। इस तरह करीश्मा का रिष्टा तोट जाता है और सभी घरवालों को बहुत दुख होता है अब कविता सोचती है चलो करीश्मा का तो रिष्टा तोट गया अब रिष्टा तोटना है क्या करो क्या करो अब सभी ता आवाज बदल कर किसी अन्नोन नमबर से रिष्टा की होने वाले सिसुराल में फोन करती है हेलो मैं कौन हूँ कौन नहीं यह आपके लिए जानना ज़रूरी नहीं बस इतना सुन लो कि रिष्टा का दो साल से किसी के साथ अफैर चल रहा है बस रिष्टा तोड़वाने के लिए सवी तका इतना कहना काफी था अब रिष्टा का भी रिष्टा तोट गया मैंक और दुरगा दिवी ने रिष्टा को खूब खरी-खोटी सुनाई और उससे बार-बार उस लड़के के बारे में पूछने लगे आप तुनों मुझे क्यों परेशान कर रहे हो अरे कोई लड़का होगा मेरी लाइफ में तो मैं बताऊंगी न जिब कोई है नहीं तो कहा से लाओं मैं कोई लड़का मैं नहीं चाहन थी किस से फोन किया था मैं सच कह रहे हूँ मैं तो पहले ही कह रहे थी इसके लगा आँ खीज कर रखो लेकिन मेरी सुनता ही कौन है अब चुपर ये भाबी ये सब आपका ही किया दरा है अब तीनों बहनों को विश्वास हो जाता है कि ये सब उनकी भाभी ही कर रही है तीनों बैन अपनी भाभी को सबक से खाने के लिए एक वकील कर लेती है और घर में हिस्सा मांगा देखो भाया, माबाप की जएराथ में जितना बेटों का हक होता है उतना ही बेटियों का इसलिए इस गर के चार हिस्से होंगे और हमें अपना हिस्सा चाहिए मैंने तुम्हारे लिए क्या-क्या नहीं किया और तुम इस गर में हिस्सा मंग रही हो भाईया आप और माँ हम बेहनों की कोई बात नहीं सुनते हो और भाबी हमारी शादी नहीं होने देगी क्योंकि उन्हें लगता है कि आप हमारी शादी में ज्यादा पैसा लगाऊगी और उन्हें हम जैसे फ्री की नौकरानी कहा मिलेगी तो हम भाबी के साथ तो रह नहीं सकते हम बहनों को अपना हिस्सा चाहिए अले तुम्हें शर्मानी चाहिए अपने भावी पर ऐसा हजाम लगाते हुए वो तुम्हारे बारे में कितना सुच्टी है हाँ मा भावी हमारे बारे में बहुत सुच्टी है दिन रात पस यही सुच्टी रहती है कि किस तरह से अपनी तीनों ननदे को परिशान करो जब सभिता को लगा कि उसकी तीनों ननद इतनी आसानी से नहीं मानने वाली, तो उसने अपने पती और सास को सारी सच्चाई बता दी, और अपनी तीनों ननद से माफी मागी, मैंक और दुर्गा को भी अपनी गलती का एसास हो गया, आप सबीता खुद, करिश्माइब आप